नमस्कार दोस्तों, आज हम GSTR1, GSTR 3B nil return file कैसे करना है इसके बारे में हम बात करेंगे। आपने एक नया बिजनेस खोल के रखा है, बट उसमें जो है कुछ भी जो है आउटवर्ड सप्लाई या फिर किसी भी तरीके का ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है आपके GST के ऊपर या फिर आपके बिजनेस में, तो आपको GST nil return file करना कंपलसरी होता है। तो आपको यहाँ पे GSTR1 और GSTR 3B nil return file कैसे करना है इसके बारे में हम कंप्लीट जो है इस वीडियो में बात करेंगे। आप GST nil return file तभी कर सकते हो जब आपके बिजनेस में या फिर आपके GST अकाउंट में जो है किसी भी तरीके का ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है, तभी आप GST nil return file कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, GSTR1, GSTR 3B nil return file कैसे करना है इसके बारे में हम कंप्लीटली जानकारी देंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्रोम ब्राउजर में आपको यहाँ पे GST टाइप करना है। GST टाइप करके आपको यहाँ पे जो है सर्च कर लेना है। यहाँ पे आपको GST सर्च कर लेना है और यहाँ पे GST सर्च करने के बाद आपको यहाँ पे GST का जो मेन ऑफिशियल पेज है इसके ऊपर आपको यहाँ पे चले जाना है। जैसे यहाँ पर G S T dot G O V dot in के यहाँ पर इस पोर्टल पर आना है। इस पोर्टल पर आने के बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले जो आपको लॉगिन का जो सेक्शन दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पे लॉगिन के सेक्शन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देते हो आपको यहाँ पर अपना यूज़र नेम और यहाँ पे आपको पासवर्ड और कैप्चा फिलअप करके आपको यहाँ पे जो है लॉगिन कर लेना है। यहाँ पे इस तरीके से आपको यहाँ पे सभी डिटेल्स आपको फिलअप करके लॉगिन कर लेना है। अगर आपका यूज़र नेम और पासवर्ड आप भूल जाते हो तो आप यहाँ पे फॉरगेट यूज़र नेम और फॉरगेट पासवर्ड के ऊपर क्लिक करके अपना जो पासवर्ड और यूज़र नेम जो है आप दोबारा से प्राप्त कर सकते हो या फिर रीसेट कर सकते हो। अगर आप फर्स्ट टाइम लॉगिन कर रहे हो यहाँ पे इस पोर्टल पर, आप क्लिक here के ऑप्शन पर क्लिक करके आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हो। अदरवाइज आपने इस पोर्टल पर ऑलरेडी लॉगिन किए होंगे तो सबसे पहले, पहले भी तो आपको यहाँ पे यूज़र नेम और अपना पासवर्ड यहाँ पे आपको डालना है। और यहाँ पे पासवर्ड यहाँ पे डालने के बाद आपको यहाँ पे जो बॉक्स में कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चा को आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है as it is. Fill up करने के बाद आपको लॉगिन वाले बटन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देते हो आपका जो GST का अकाउंट है इस तरीके से आपका यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। और यहाँ पे जो देखिए आपको यहाँ पे जो फाइव मंथ्स का जो पीरियड है यानी प्रीवियस फाइव मंथ्स का यहाँ पे आपको GST का यहाँ पे इस तरीके से जो है समरी यहाँ पे आपको दिखाई देगा। जैसे आपने GST फाइल ऑलरेडी किए होंगे पिछले फोर मंथ्स का यहाँ पे हरे रंग में, और आपने जो GST फाइल अभी तक नहीं किए हो तो आपको यहाँ पे पीले रंग में ड्यू डेट के साथ यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो आपको GST फाइल करने के लिए आपको सबसे पहले नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको रिटर्न डैशबोर्ड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप रिटर्न डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक कर देते हो आपको यहाँ पर फाइनेंशियल ईयर यानी जिस ईयर का भी आप GST फाइल करना चाहते हो उसका फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट करना है और उसके बाद क्वार्टर सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको पीरियड सेलेक्ट करना है। पीरियड में आपको किस मंथ का आपको GST फाइल करना है, आपको उस मंथ को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको सर्च का जो बटन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर देते हो आपके सामने इस तरीके से एक ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपको GSTR1 और GSTR 3B का यहाँ पे इस तरीके से शो करेगा। तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाई यहाँ पे GSTR1 और यहाँ पे सबसे पहले आपको GSTR1 file करना होता है और GSTR1 file करने के बाद आपको GSTR 3B file करना होता है। तो आपको GSTR1 सबसे पहले फाइल करने के लिए आपको यहाँ पे ड्यू डेट इसका 11 यहाँ पे दिखाई देगा और इसके बाद GSTR 3B का यहाँ पे 20 यहाँ पे डेट जो है यहाँ पे शो करेगा। तो आपको सबसे पहले GSTR1 file करना है तो आपको प्रिपेयर ऑनलाइन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। सबसे पहले आपको GSTR1 file करने के बाद ही आप GSTR 3B file कर सकते हो और उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ बेसिक जो डिटेल्स है आपके यहाँ पे इस तरीके से दिखाई देंगे, तो आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है। कंफर्म करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। आपके GST में कुछ भी ट्रांजैक्शन होते हैं तो आपको यहाँ पे ऐड कर लेना है। अगर आपके GST में कुछ भी या फिर आपका जो नया बिजनेस है आपके ट्रांजैक्शन नहीं हुए हैं तो आपको यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पे File NIL GSTR1 इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। आप नील GSTR1 तभी आप सेलेक्ट कर सकते हो जब आपके बिजनेस आपका नया हो या फिर आपके GST में या फिर आपके बिजनेस में कोई भी आउटवर्ड सप्लाई नहीं हुआ हो, आपके GST में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ हो या फिर एडवांस या फिर क्रेडिट और डेबिट इस तरीके का कोई भी ट्रांजैक्शन आपके GST में नहीं हुआ है, तभी आप जो है यहाँ पे GSTR1 जो है आप नील रिटर्न फाइल कर सकते हो। अदरवाइज आपके GST में ट्रांजैक्शन हुए तो आपको यहाँ पे टिक नहीं करना है, आपको ऐड रिकॉर्ड करके आपको आगे जाना है। जैसे हम यहाँ पे नील रिटर्न फाइल कर रहे हैं, हमारे GST में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है तो आपको यहाँ पे File NIL GSTR1 इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे फाइल स्टेटमेंट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो यहाँ पे आपका जो यहाँ पे इस तरीके से शो करेगा। आपको यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे किस टाइप का यानी GSTR1 है या फिर थ्री, थ्री बी है, आपको यहाँ पे रिटर्न टाइप में आपको यहाँ पे कंफर्म कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर इस बॉक्स में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऑथराइज सिग्नेटरी आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको फाइल विथ EVC इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो आपके रजिस्टर मोबाइल और ईमेल पे जो है OTP चला जाएगा, जिसे आपको यहाँ पे डालना है और वेरीफाई वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है।
आपका जो मोबाइल नंबर GST के लिंक है या फिर रजिस्टर्ड है उसके ऊपर ओटीपी जो है आया है या फिर ईमेल पे आया होगा, तो आपको यहाँ पर जो है आपको टाइप करना है और यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। जैसे आप वेरीफाई कर लेते हो यहाँ पर आपका GSTR1 जो है यहाँ पे सक्सेसफुली फाइल हो चुका है। तो आपको यहाँ पे GSTR1 का यहाँ पे इस तरीके से समरी और यहाँ पे जो डेटा दिखाई देगा, तो यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर जो है आपको इस तरीके से दिखाई देगा। आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर जो है, आप अगर रिटर्न फाइल किया हुआ आप स्टेटमेंट देखना चाहते हो तो आप डैशबोर्ड पे देख सकते हो, अदरवाइज एक्नॉलेजमेंट नंबर जो है आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो या फिर आपके रजिस्टर मोबाइल और ईमेल पे जो है भेज दिया जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हो। जैसे हम यहाँ पर जो है देखने के लिए डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक कर देते हो आपका जो GSTR1 file किया है या नहीं यहाँ पे जो है डेटा शो करेगा। तो आपको यहाँ पे डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो है इस तरीके से आपका लेंडर बैलेंस यहाँ पे दिखाई देगा। तो आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, आपको सिंपली जो है फाइल रिटर्न के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है, या फिर आप जो है सर्विसेज पे जाकर भी आप फाइल जो है रिटर्न के ऊपर जा सकते हो, या फिर आप जो है फाइल रिटर्न के ऊपर सिंपली क्लिक करके भी आप जा सकते हो। जैसे हम यहाँ पे फाइल रिटर्न के ऊपर क्लिक कर देते हैं, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना जो फाइनेंशियल ईयर है आपको सेम वही प्रोसीजर फॉलो करना है। जिस मंथ का भी आप रिटर्न फाइल कर रहे हो तो आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देखिए आप देख सकते हो GSTR1 जो है डिटेल्स ऑफ आउटवर्ड सप्लाई, यहाँ पे GSTR1 जो है फाइल यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप देखना चाहते हो तो व्यू के ऊपर क्लिक करके, डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके आप कर सकते हो। GSTR1 file करने के बाद आपको 3B file करना होता है, तो उसके लिए आपको प्रिपेयर ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करना है। प्रिपेयर ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे जो है GSTR 3B भी फाइल कर लेना है। तो आपका GSTR1 हम, हमने जो है नील रिटर्न फाइल किया था, तो आपका GSTR 3B जो है वैसे ही आपको नील रिटर्न फाइल कर लेना है। इन केस आपका GSTR1 जो है आपने नील रिटर्न फाइल नहीं किया हो, आपके ट्रांजैक्शन हो गए तो आप यहाँ पे जो है नो करेंगे। यहाँ पे do you want to nil return, तो हम यहाँ पे nil return GSTR1 किए तो यहाँ पे आपको येस कर देना है। अगर आपने GSTR1 जो है आपने नील रिटर्न फाइल नहीं किया, आपने डेटा जो है ऐड किए तो आपको यहाँ पे नो करके चलना है। हम यहाँ पे नील रिटर्न फाइल किए तो यहाँ पे आपको येस करना है और यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर लेना है और उसके बाद इसे क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद आपको इस बॉक्स में क्लिक करना है हेयर भी, और उसके बाद सिग्नेटरी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर जो है देखिए file GSTR3B with EVC, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक कर देते हो आपके रजिस्टर मोबाइल और ईमेल पे जो है ओटीपी चला जाएगा, जिसे आपको यहाँ पे डाल देना है और यहाँ से आपको वेरीफाई कर लेना है।
GSTR1 और GSTR 3B same होता है। आप GSTR nil return file जो है आप घर बैठे भी कर सकते हो। जैसे यहाँ पर जो देखिए OTP fill up करने के बाद आपको वेरीफाई कर लेना है। वेरीफाई करने के बाद आपका यहाँ पे फाइलिंग जो है सक्सेसफुल हो चुका है। जैसे आपका GSTR नंबर यहाँ पे दिखाई देगा। GSTR नंबर दिखाई देने के बाद आपका किस डेट का यानी किस टाइम पे आपने GST file किया है, 3B और GSTR 1 यहाँ पे इस तरीके से शो करेगा। उसे देखने के लिए आप डैशबोर्ड पे जाकर भी आप देख सकते हो। और इसका जो मैसेज है सेम मैसेज आपके रजिस्टर मोबाइल और ईमेल पे जो है भेज दिया जाएगा। तो आपको यहाँ पे पढ़ लेना है और यहाँ पे आपको ओके वाले बटन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देखिए आपके रजिस्टर्ड जो भी मोबाइल और ईमेल रहेगा उसके ऊपर सेम जो डेटा है यहाँ पे शो कर रहा है, आपके मोबाइल और ईमेल पे जो आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे ओके कर लेना है। ओके करने के बाद आपको सिंपली डैशबोर्ड के ऊपर जाना है। डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर जो देखिए आप यहाँ से जो है फाइल रिटर्न के ऊपर भी क्लिक कर सकते हो, या फिर जैसे कि हमने बताया था आपको जो सर्विसेज में जो है आप सर्विसेज से भी आप यहाँ से रिटर्न फाइल के लिए जा सकते हो। जैसे यहाँ पे पेमेंट, यहाँ पे रिटर्न का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको रिटर्न के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको रिटर्न डैशबोर्ड के ऊपर भी आप जा सकते हो, या फिर फाइल रिटर्न के ऊपर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली भी जा सकते हो। जैसे हम उसके ऊपर क्लिक कर देते हैं आपके सामने जो है आपके सामने सेम वही जो है प्रोसीजर आएगा। जैसे आपको क्वार्टर और फाइनेंशियल ईयर और पीरियड सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है। जिस मंथ का भी आप GSTR file अभी किए थे उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो GSTR 1 यहाँ पे आउटवर्ड सप्लाई और GSTR 3B जो यहाँ पर सेम जो है यहाँ पे फाइल हो चुके हैं। अगर आप इसे देखना चाहते हो तो आप व्यू या फिर डाउनलोड का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आप डाउनलोड यहाँ पे कर सकते हो। GSTR 3B और GSTR 1 जो है हमने नील रिटर्न फाइल किया है तो यहाँ पे आपको देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको कुछ भी आपने डेटा ऐड किए हो तो यहाँ पर आपको व्यू और डाउनलोड यहाँ पे आप कर सकते हो। इस तरीके से आप जो है GSTR 1 और GSTR 3B जो है अपने घर बैठे ही आप नील रिटर्न फाइल जो है ईजिली कर सकते हो। अगर आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आती है नील रिटर्न फाइल करने में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।